तिहारो का मोसम शुरू हो चुका है 26 सितंबर से शार्दिय नवराती की शुरुआत हो रही है इसी दुरान पूरे 9 दिनों तक मादुर्गा के 9 स्वरोपी की उपासना की जाती है लोग अपने घरों में घर्ट स्तापना करते हैं जगा जगा माता के पंडाल सजाये जाते हैं मंदिरों में भव्य सजावत की जाती है नवरात में लोग 9 दिनों तक व्रत रखते हैं और सात्विक भोजन ही घ्रहन करते हैं जिसमें अनाज, फलहार, आदी, खाद, पदात शामिल किये जाते हैं लेकिन वहीं जो लोग व्रत नहीं रखते वो भी माफ मदिरा, लसुन, प्याज आदी का त्याग कर सात्विक भोजन ही घ्रहन करते हैं लेकिन क्या अब नवरात में लसुन प्याज ना खाने का कारण जानते हैं अगर नहीं तो आईए, हम आज आपको इसके कारणों के बारे में बताते हैं सनातम धर्म में किसी भी पूजा पार्ट के तुरान लसुन प्याज खाना वर्जित माना जाता है कहा जाता है कि जब देवताओं और असुरों के बीच समुद्र मंतन हो रहा था तो उसमें नौ रतनों के निकलने के बाद अंत में अम्रित के उपत्य हुई थी इस अम्रित को देवताओं में समान रूप से बाटने के लिए भगवान विश्नुन ने मोहिनी रूप धारन किया था उसी दोरान दोदानव राहु केतु ने देवताओं का रूप धारन कर अम्रित पान कर लिया था भगवान विश्नु को इस बात का अभास होते ही उन्होंने सुदर्शन चक्र से उन दानों का फिर धर से अलग कर दिया इससे निकली खून की कुछ बुंदे प्रिथवी पर गिर ही इनी बुंदों से लश्न और प्याज की उपहत्ति हुई ल श्न प्याज से तीकी गंद आने का भी यही मुख्ष कारन है इसके अलावा लहसन प्याज ना खाने का एक दूसरा मुख्यकान बताया जाता है कि लहसन प्याज का अत्यधिक प्योग करने से इंसान का मन भटकता है पूजा में पूरी तरह से मन लग सके इसलिए लहसन प्याज को खाना वर्जित है इसके विज्ञानी कारुन की बात करें तो शार्दिय नवरात्री अक्टूबर नवंबर के महीने में पढ़ती है जब सर्दी के आने और गर्मी के मौसम के जाने का समय होता है मौसम का ये बदलाब शरीर की इम्म्यूनिटी को कमसोर करता है लेकिन वहीं सात्मित बोजन के सेवन से डाइजेशन तो ठीक रहता ही है बोड़ी भी डिटॉक्स होती है आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर अभी तक आपने हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, धन्यवाद